आज हम नरेशम का कपी परेंगे नरेशम जो है वो नरेव वरभ है इसका मींज कफन है नरेव से हमारा नरेशम पना है रिपोर्टिट्स स्पीच इसको बोते हैं द्यक्स स्पीच या इड़क्स भक्तवेश जिसको सीथे हम आमने सामने पेज तो पेज बात करते हैं तो उसको हम बोलेंगी ड्यक्स स्पीच जब हम किसी चाट पुस्म के बारें बात करते हैं तो उसको बोलेंगे इंडाइट स्वीज यानि एफ अपर्टक्स भक्त हुए और जामपल He says to me I am going to Delhi now वह है मुझे कहता है कि मैं अब Delhi जाहूं तो इसके अंदर जब हम डैट से in-date स्वीज में चेंज करते हैं तो प्यारे बच्चों सबसे पहले हमें रिपोर्टिंग वर्ट को देखना है किसकी रिपोर्टिंग वर्ट पर्जेंट में है, पास्टेंज में है या फूचर टेंज में यदि reporting word present और future tense में है तो reporting speech का जो sentence है वो change नहीं होता है यदि reporting word आपकी past tense में है तो ये according to tense के now pronoun तो change होंगे ये जीन बुझे है तो पुर्चांप तो मैं तो इसके अंदर सबसी पहले है हम यह हमारा subject हुआ मी हमारा object हुआ यह हमारे subject और object यह हमारा हुआ क्या है परस परसल है तो यह हमारा formula है वीज़ प्रक्रक्राइब क्या में ध्याज देर जो और स्टुरेंट इसंदेर पुरी वेल्ट अब्लाइक और संबटे एकसो देश यह हैं वन टू थ्री सं मींज क्या है subject और मींज अब्जेक्ट और मींज नौजिए और नीचे मैं आपको लिखा यह हमारी परसल है परस परसल मैं परस परसल हूँ और मेरे सामने आप बैठे हो second person है जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं वो third person है तो first person के तर क्या हैगा I might be mine we are ours ours we are us sorry we are us ours you your you your और third person में हमारा second में हमारा क्या है यू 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 और फरसल में he is in see her it is it is they there them and in here यह परकार से हमारे नाम से प्रवनाव चेंज होगी उसकी बाद यह जो I we you है इसको हम बोलते हैं subjective case यानि करता कार माइड और यूर है इसको हम बोलते हैं objective और मी अस जो है इसको बोलते है objective case यानि जो helping main work के बाद आता है मारा objective case होगा माइड और स्यूर्स यह हमारे प्रवनाव होते हैं इस प्रकास से हम इसको आगे हम बढ़ेंगे इस जो यह reporting work है direct speech and direct speech है narration है यह kind of part इसके part कितने हैं इसके six part है जो है पहला है simple sentence यानि सकर्व वाक्य के सेंदी है negative sentence यानि नकारातमक वाक्य के थर्ड है interrogative sentence यानि परस्णात्र क्वाक्य के और है imperative sentence यानि आदेश जिसमें आदेश दिया दाता है आदेश आत्मक वाक्या इसको हम इच्छा वाचक बोलते हैं शिख सेवारा अक्षलामेटरी संटेंज जिसमें विश्मयादी बहुते हैं जिसमें हम कोई भी किसी सीन को देख करके आज सारे स्कीत होते हैं तो आगे हम इसको कार्षे करेंगे इस संटेंज को ही सेज सेज का टैस मी और यहां की यानि आदेश इसमें आदेश दिया दाता है आदेश आत्म कुबाटियों आई में अप्टिटिव संटेंज इसको हम इच्छा वाचक बोलते हैं सिख सेवारा अक्षिलामेट्री संटेंज जिसमें विश्मयादी हो यह जिसमें हम कोई भी किसी सीन को देख करके आज सारे स्कीत होते हैं तो आगे हम इसको कार्षे करेंगे इस संटेंज को ही सेज सेज का टैस मी और यहां कि को माइन विश्मयाद्री आएगा आइकोन किस में करणोर करेंगे संटेंज का होड़ो लग साहा था यहीं सब्जैक्ट इसे कोडिंग फस्ट परसंगें और परसंगें और परसंगें तो फस्ट परसंगें अमारा क्या है की में अधुकर आएगीं यहां परसंगें और यहां का रखेंगे तो यहां क्या रखेंगें और यह का रखेंगें और यहे कहीं यह हैं जहें, he is, he is, आई के साथ के लगता है, and, he is going to daily now, आप सो इवोचे कहें ही, कि नाउ को देन में चेह क्रोशर, नाउ को देन में चेहिता होगा मेटे, जब याँ पार, क्याँ याँ पार रिपोर्टिंग वर्म जोत है, वो पास्टेंज में होगा, तब इसको आउ को देन में कर सकते हैं, otherwise, यदि रिपोर्टिंग वर्म परजेंट में, या फ्यूचर टैंज में हो, तो रिपोर्टिंग स्पीस का टैंज चेंज नहीं होता है, और नियर्बाइ वर्ड भी चेंज नहीं होते हैं, वो एजिकीज रहते हैं, योगी मोग ये तक रहते हैं, इनमें कोई बदलाव नहीं होता है, और जब यहां पर हमारा पास्ट में तो सब नियर्बाइ वर्ड भी चेंज होंगे, आगे आपको बताँगा, आगे स्टूटेंट्स, हम, आपको बताएंगे, He will say to me, you are writing your lesson, वह मुझे करेगा, कि तुम तुम्हारा लेसन लिख रही हो, तो इसको चेंज किया, मैंने आपको बताए था, कि यह तहीं सबसे पहले जब हम डिरेक्ट से इंडेक्ट से इंडेक्ट सेंज करते हैं, यह रिपूर्टी स्पीच बनाते हैं, तो सबसे पहले रिपोर्टींग वर्प को आपको आपको अमने देखना परने कि एक किस टैंच में है, अब यहां भी से है तो बिल से पूचर टैंस में है पर जैन को फूचर टैंस में इसी पूर्टिंग वरब है तो रिपोर्टिंग स्पीच का टैंस जें नियोता ओनी नाउन प्रावनाओं भी चेंज होंगे तो वीविल पैंस से तूं का वाए राक्या हो या थैंग है ऐसे नहीं आई है कि इस है लोगयों के साथ और यूरप की पर्स्ट प्रम यूजोफी है तो वीविल टैल मी बैट यू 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 हमारा सैंट परसन है तो सैंट परसन मैंने आपको पूला बताया था आप संग बटे हैं 106 तो यू हमारा क्या है मी उप्जेक्ट परसन किसके एंगर क्या हूं तो इसमें हम क्या करेंगे आई माई मी और यू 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 तो किसके एंगर क्या है ये यू है है तो सब्जेक्ट में तो आगी सकता क्योंकि नियों जैक्ट होता है तो हम यहां सब्जेक्ट है तो आप सब्जेक्ट है तो आई आई के साथ अंपीज का यूज़ करते हैं क्योंकि टैन्स नियों का अधाया था कि पर्जेंट और फुटर टैन्स में हो तो इस पीज का टैन्स नियों था ओनी नाउं प्रोग्नाउं भी आपके चेंज हो तो वी इल टैन मीन आई एम राइफिंग फिर आपके यूवर आया यूवर पूंद रहेंगे कि यूब यूर्न यूवर यूऊं और यूवर यूवर से की पर्शन है तो माइल साथ स्क्रीचेंज हों यूख क्या है माइल यह मानग बहए सिप्जिव है कि अगेला युद्दी कि इसके साथ वंग्ज जब नाउं होता है तो नाउं पर इस प्जिंज दर पत्य है और को कैसे बचों सेंज करूँगे वजी सबसे पहले में हुआ हैते से का स्ज्त का थैंज इस पर कास्क्राइब यह चेंज होगी और यदि यह है तो इसके अंदर रिपोर्टिंग स्पीज जो है यहां तो नाव का देंग कम होगा जब यहां पर और आपका रिपोर्टिंग वर्ग में वर्ग जो है पास्टाइंस लोगी नहीं कैसे सैट को हम सैट में चीज़ करेंगी सैट को और तोल्ड को तोल्ड मेंगी चेंज होगा तो आगे अगली वीडियो मता को बेटा थैंक्स